अलो एवरिवन वेलकम टू ईजीवे चनल पर अब सभी का स्वागत है जितने भी बचे और भी ग्रूप डी का एकजाम की तयारे कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी खुस ख़बरी है कि जो फर्स्ट फेज का नोटीस है वो आपके सामने आ गया है और यह सबसे पहले औ करने वाले किस डेट से है तो जो भी कर्फ्यूजन था किस अग्याम होने वाली है या नहीं है है वो किलियर हो गया है क्योंकि आप देख रहे होगा है यहाँ पर वन दोजा उननीस लेवल वन पोस्ट रिकुरिप्मेंट फोर बेरियस पोस्ट इन वन टू सेवन पर मैट्रेक्स नोटीस ऑन एक्जाम सीडूल फोर सीविटी वन फेज ओन ठीक है और यहाँ पर आप हैंने कि पहले ही फेज का एक्जामिसें आपका हैल्ड होगा 17 आठ याने 17 अगस्त दो चीस अगस्त दो आर बाइस तर तक है याने कि R.R.B. गूर्प D की जो पहला फेज का एक्जाम होगी 17 अगस्त दो जार बाइस तक होगी है ठीक है, फिर आगे लिखा हुआ है, subject of prevailing condition, government guidelines, issue in the following, ठीक है, COVID pandemic situation, अब जो second point में लिखा है, इहां पे लिखा हुआ है, कि इने order to restrict long distant travel or range number candidate have been planned in multiple phase by different, यह सारा को दिया हुआ है, याने कि आपको जो भी दिया जाएगा, इहां पे लिखा हुआ है, east center railway, south center railway and western center railway, ठीक है, third point जो लिखा हुआ है, सबसे important, कि exam schedule of remaining phase RLC will be announced due to some course, ठीक है, अगला point लिखा हुआ है, कि link of viewing, exam CT, याने कि exam CT आपका कवोगा, date and downloading of travel authority, SCSD, यह सारा कुछ, तो आपका होने वाला 9-8-2022, ठीक है, याने कि 9 अगस्त-2022 को, 9 अगस्त-2022 को आपको official website पे आपको क्लिक करके, अपना exam CT and date of downloading, यह सारा कुछ आप लोग, डाउनलोड कर सकते हैं, admit card और exam CT, कि किस exam में आपका CT center गया है, यह सारा कुछ कब आपको पता चलेगा, 9-8-2022, ठीक है, फिर अगला point लिखा हुआ है, point five, downloading, एक call later, will start four day prior to exam date, देकि कह रहा है, कि 9 तारीको आपको 9 अगस्त को य कि CT में, कहां के आपका exam center गया है, चार दिन पहले, यानि कि अगर आपका सतरे को paper है, तो सतरे से चार दिन before कर देजाए, 13 तारीको आपको पता चलेगा, 12 या 13 तारीको आपको यह पता चलेगा, आप download कर सकते हैं, क्या अपना admit card, जिनका 25 को है, वो 20 या 20 तारीको अपना admit card download कर सकते हैं, ठीक है, तो जब भी आपका exam होगा, उससे चार दिन पहले आपका admit card downloading का option आ जाएगा, downloading of e-call later be a start, 4 day prior to exam date, यानि कि जो भी आपका exam date रहेगा, 17 से लेके 25 के बीच में, इस चार दिन पहले आपका admit card download करने का link activate हो जाएगा, 9 अगस्ट को आपको यह पता चल ज आपको ticket कराने में सारा कुछ सुविरा हो, ठीक है, आगे लिखा हुआ है कि अधार card linked biometric authentic candidate will be done on exam center, prior entry in exam nation hall, candidate are required to bring original अधार card, अब यह कहना है कि क्या-क्या अधार card जो exam center में जरौत होगी, किसी चीज़ का जरौत होगी, आपको क्या-क्या ले जाना चाहिए, तो original अधार card अबने जाए, कोई भी चीज़ डोकुमेंट ले जाएगा, ओरिजिनल ले जाएगा, चाहिए ओ अधार card हो, या आप pain card हो, यह सारा पोचर, 0.7 कह रहा है, candidate or advice to refer only official website, अब यह कह रहा है कि candidate को advice कहा जाता है, यह सुजित कहा जाता है कि official website, जो भी आपका zone है, उसको visit करते र लेंगे, यहां पर भी देखिए, अभी 58-22 का यह notice आया हुआ है, Chairperson of Railway Requirement Board, तो यह रहा आपका notice आचुगा है, कि आपका examination, confirm हो गया, बहुत सारे अफ़गाए, टीचर लोग उरा रहे हैं, जेकि नहीं होंगी, फलाना दिखाना, तो confirm हो गया है कि पहला phase का जो आपका exam हो आपका admit card download कर सकते हैं, thank you so much, इसके लिए को और हम video लेकर के आएंगे, जिसमें हम आपको बताने की courses करेंगे, कि examination hall में क्या-क्या ले जाना चाहिए, क्या-क्या नहीं ले जाना चाहिए, क्या आप ले जाना पसंद करेंगे, क्या-क्या आपको जरूरत होगी, thank you so much, हम लोग में इस क्लास में,